स्टडी विद कृष्णा चैनल में एक बार आपका फिर स्वागत है। आज हम इतिहास के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक कौन था? ऑप्शंस ए अवध का नवाब, बी हैदराबाद का निजाम, सी पेशवा बाजीराव द्वितीय, डी ट्रावनकोर का राजा। तो इसका सही उत्तर है अवध का नवाब सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक था। प्रश्न नंबर दो, गुरु गोविंद सिंह की महानता निहित है इसमें की? ऑप्शन ए उन्होंने सिखों की सैनिक व्यवस्था का गठन किया, बी वह सिख राज्य के संस्थापक थे, सी उन्होंने उन्होंने सिखों को शांतिप्रिय लोग बनाया, डी उन्होंने उन्होंने औरंगजेब को पराजित किया। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उन्होंने सिखों की सैनिक व्यवस्था का गठन किया। प्रश्न नंबर तीन, अष्टप्रधान मंत्रिपरिषद किसके राज्य प्रबंध में सहायता करनी थी? Option A Harshavardhana, B Samudragupta, C Shivaji, D Yashovarman. तो इसका सही उत्तर है शिवाजी। क्वेश्चन नंबर फोर, महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी थी? Option A Amritsar, B Patiala, C Lahore, D Kapurthala. तो इसका सही उत्तर है option C Lahore. Question number five, मोड़ लिपि का प्रयोग किसके विलेखों में किसके विलेखों में किया जाता था? ऑप्शन ए वोडेयोरों के, बी जमोरिनों के, सी होयसलों के, डी मराठों के। तो इसका सही उत्तर है प्रश्न ऑप्शन डी मराठों के। प्रश्न नंबर सिक्स, नीचे दिए गए मानचित्र पर विचार कीजिए, छायांकित चित्र में राज्य नीचे दिए गए मानचित्र पर विचार कीजिए, छायांकित क्षेत्र राज्य दर्शाता है। ए सातवाहनों का, बी वातापी के चालुक्यों का, सी राष्ट्रकूटों का, डी मराठों का। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी मराठों का। ये मराठों का राज्य क्षेत्र दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ऑप्शंस ए गुरु अमरदास मीरी और पीरी, बी गुरु अर्जुन देव आदि ग्रंथ, सी गुरु रामदास दल खालसा, डी गुरु गोविंद सिंह मनजी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गुरु अर्जुन देव आदि ग्रंथ।
प्रश्न नंबर आठ, पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किया था। ए गुरु नानक ने, बी गुरु गोविंद सिंह ने, सी गुरु तेग बहादुर ने, डी गुरु रामदास ने। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी गुरु रामदास ने पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किया था। प्रश्न नंबर नाइन, रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। ऑप्शन ए शाह शुजा से, बी जमा शाह से, सी दोस्त मोहम्मद से, डी शेर अली से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए शाह शुजा से रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर टेन, अष्ट प्रधान नाम की मंत्री परिषद थी। ऑप्शन ए गुप्त प्रशासन में, बी चोल प्रशासन में, सी विजयनगर प्रशासन में, डी मराठा प्रशासन में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मराठा प्रशासन में अष्ट प्रधान नाम की मंत्रिपरिषद थी। प्रश्न नंबर अलेवन, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। ऑप्शन ए पेशवा बाजीराव द्वितीय, बी रघुजी भोसले, सी दौलतराव सिंधिया, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पेशवा बाजीराव द्वितीय लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। प्रश्न नंबर बारह, रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? Option A Sukerchakia, B Sandhawalia, C Ahluwalia, D Ramgarhia. तो इसका सही ऑप्शन है ए सुकरचकिया से संबंधित थे। प्रश्न नंबर तेरह, कथन, राज्य के मामले में शिवाजी एक मंत्रिपरिषद से परामर्श लेते थे। कारण, प्रत्येक मंत्री अपने विभाग का स्वतंत्र प्रभार रखता था। ऑप्शंस ए, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। बी, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। सी, ए सही है परंतु आर गलत है। डी, ए गलत है परंतु आर सही है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, ए गलत है परंतु आर सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? Options A Hyder Ali, B Dupleix, C Tipu, Tipu Sultan, D Nandraj. तो इसका सही उत्तर है टीपू सुल्तान के साथ अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि की थी। प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली डुअल गवर्नमेंट को समाप्त किया? Options A Robert Clive, B Lord Cornwallis, C Warren Hasting, D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वारन हेस्टिंग ने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया। प्रश्न सोलह, शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामले की देखरेख करता था वह था ए पेशवा, बी सचिव, सी पंडित राव, डी सुमंत। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सुमंत। प्रश्न नंबर सत्रह, पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया। ऑप्शन ए हेमू तथा अकबर के बीच, बी हुमायूं तथा शेर शाह के बीच, सी मराठा तथा अहमद शाह अब्दाली के बीच, डी नादिर शाह तथा मुगलों के बीच। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मराठा तथा अहमद शाह अब्दाली के बीच पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया। प्रश्न नंबर अठारह, उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धराशायी हो रहे थे, नीचे लिखे गवर्नर जनरल जनरलों में से किस एक ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी? Options A Lord Dalhousie, B Lord Cornwallis, C Lord Wellesley, D Lord Hasting. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी लॉर्ड वेलेजली ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी थी। प्रश्न नंबर उन्नीस, वह कौन सा सेनानायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी को दबाने के लिए भेजा था? Option A Inayat Khan, B Afzal Khan, C Shaista Khan, D Syed Banda. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अफजल खां। प्रश्न नंबर बीस, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए? ऑप्शन ए अठारह सौ सत्तावन, बी सत्रह सौ निन्यानवे, सी सत्रह सौ तिरानवे, डी सत्रह सौ उनहत्तर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में मारे गए। प्रश्न नंबर इक्कीस, संभाजी के बाद मराठा शासन को निम्नलिखित में से किसने सरल और कारगर बनाया? Option A Raja Ram, B Balaji Vishwanath, C Gangabai, D Nanaji Deshmukh. सही, इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बालाजी विश्वनाथ। प्रश्न नंबर बाईस, खालसा पंथ लगभग कितने वर्ष पहले प्रारंभ हुआ था?
ऑप्शंस ए 150, बी 300, सी 200, डी 400। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 300 वर्ष पहले खालसा पंथ प्रारंभ हुआ था। प्रश्न नंबर तेईस, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? ऑप्शंस ए गुरु हरगोविंद ने, बी गुरु गोविंद सिंह ने, सी गुरु अर्जुन देव ने, डी गुरु तेग बहादुर ने। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गुरु अर्जुन देव ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी। प्रश्न नंबर चौबीस, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? Options A Mohammad Raza Khan, B Sitab Rai, C Rai Durlabh, D Syed Ghulam Hussain. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद रजा खान। प्रश्न नंबर 25, निम्नलिखित में से किन सिख गुरुओं को तत्कालीन शासकों द्वारा मृत्यु दंड दिया गया था? गुरु अंगद, गुरु अर्जुन देव, गुरु हरगोविंद, गुरु तेग बहादुर। ऑप्शंस ए दो तथा चार, ऑप्शन बी दो तथा तीन, ऑप्शन सी एक तथा तीन, ऑप्शन डी एक तथा दो। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दो तथा चार। गुरु अर्जुन देव और गुरु तेग बहादुर को तत्कालीन शासकों द्वारा मृत्युदंड दिया गया था। तो आज के हमारे इतिहास के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न यहीं पर समाप्त होते हैं। अब हम आपको मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप सभी का धन्यवाद।